माराज जी का तो कोई परिवार नहीं है मुख्यमंत्री जी हमारे आज पांच बार सांसद रहे पांच साल लगातार मुख्यमंत्री रहे इनकी बड़ी बहन जो इनसे 6 साल बड़ी है फूल बेच करके गुजारा करती है इससे बड़ा नजीर और क्या होगा कोड़द्वार में फूल की दुकान है उनके पती चाय बनाते है माराज जी के सगे बहन होई है हासर देना बहुत आसान है अपने परिवार को 12 साल, 14 साल या 20 साल के अवस्ता में छोड़ करके अपने माबाप को छोड़ करके कड़े हिर्दय से समाज की सेवा करने के लिए एक संत खड़ा हुआ आप उस पर भी आच्छेप लगाने लेगे हद है नीचमान सिकता की माराज जी का जो सैनकच है उसमें तखत है लकड़ी की चौकी उस पर एक बहुत ज़्यादा मोटा नहीं पतला गद्दा बिछा रहता है उस पर चादर रहता है उसी पर महराज जी आदी है सोने के कमरे में कोई AC नहीं है लखनव का जो सरकारी आवाज वहाँ भी सेम ब्योस था है क्योंकि वो संत हैं चार घंटे की नीद लेते हैं चार घंटे की नीद पचीज साल पहले भी लेते थे आज भी चार घंटे की नीद लेते हैं एक बर कैमरा घंटे की नीद लेते हैं चारों तरफ जल ही जल पानी ही पानी एक बहुत बड़ा ताल है यहाँ पे और मैं नौका पे हूँ और सुबह सुबह नौका विहार कर रही हूँ और आप लोगों को भी में चाहूंगी आप मेरे साथ पैसे ही एक इतिहासिक चीज बताओं इसके बारे में अगर आप सभी को पता होगा अपना पौरानिक महाभारत में भी आपने देखा होगा जब अग्यातवास हुआ था जब पांड़ों का अग्यातवास हुआ था द्रौपदी जी को प्यास लगी थी तो पानी नहीं मिल रहा था जल कहीं नहीं मिल रहा था तो हमारे महावली भीम ने एक बस पैर मारी थी पानी के लिए और एक बस उनके पंजे के प्रेशर से एक नया ताल हुआ जहां पे ये ताल है जहां पे एक वक्त में कुछ भी सब्सक्राइब करेंगे चाहां पर इसे नावर से पाइब करेंगे और बहुत जबर दसक्राइब कानपूर बातहीं करने वास्ताविकता है और इसे की सरकार और बनेगी और कितना फर्क पढ़ने वाला है बाकी दो चरणों के चुनाओं में तो आईए हम बात करते हैं आपको बहुत-बहुत स्वागत है क्या नाम है आपका राजवीर सिंग राजवीर जी अगर जहां तक मैं जहां जानती हूं आपको आप योगी सेवक भी माने जाते हैं कि कहीं न कहीं आ जानना चाहूंगी जगह के बारे में रामगड ताल के बारे में क्योंकि जब मैं आ रही थी तो मुझे पता चला यहां बड़ा स्नैचिंग होता था चोरी होती थी और बहुत बुरा हाल था यहां पर लेकिन अभी मैं जब आई हूं तो बहुत बदला बदला लग रहा है काफी खुबसूरत है यहां पर लाइटनिंग भी हो रही है पीछे बहुत अच्छा एक फाउंटेन भी है तो और बाकी मैं यहां पर इंजॉय कर रही हूं क्या कितना बदला बाया है देखिए बदलाओ 17 के बाद यह सारा बदलाओ है जब परमपुजे महराज जी हमारे त जैसे आप यह मिडिल आफ सिटी है यह ताल जहां पे इस्तित है जहां है यह मिडिल आफ सिटी में है यहां पर बहुत ही खराब इस्तिती थी अराजकता थी गुंडे माफियाओं का जो बोल बाला था प्लस जहां जो मैं दुबारा उस बात को रिपीट करूंगा कि यहां म कुछ लोग इधर के रहने वाले थे वो आया करते थे 17 में गवर्मेंट अपडेट हुई परमपुजी महाराजी के निर्देश में भाजपा की सरकार बनी इस प्रोजेक्ट था हमारे वहां आपने नाम सुना होगा पूरु मुख्यमंत्री थे मानि बीर बहादुर सिंग जी स चुने गए तो गोरखपुर वालों की बहुत आस उनके साथ थी चुकि महाराजी का ब्यक्तित तो महाराजी का नेचर ऐसा है महाराजी जिससे एक बार मिलते हैं उसको नाम से जानते हैं तो महाराजी जो मुख्यमंत्री बने तो एक आज जो जगी महाराजी ने उसको पू इस ताल में आपको इस समय पानी दिखाई दे रहा है ज्यादा नहीं चार-पांच सल पहले इसमें किवल जलकुम्भी हुआ करती थी जलकुम्भी से पटा रहता था ये ताल उसके टेंडर के लिए दुनिया भर का अनापसवनाप काम होता था आज आपको सोता आपके सामने ह पूरा ताल नीट एंड क्लीन है कहीं कोई तीन पांच नहीं है महराज जी के कुसल गाइडेंस में गोरखपुर के कुसल अधिकारियों के निर्देशन में गोरखपुर का उत्रोत्तर विकास लगातार जारी है जो आने वाले पांच साल भी लगातार चले है अधिक बात बताई है आपने भगवा गमचा भगवा पगडी लगा रखी है लेकिन बात तो उठकर आ रही है डिमपल यादव जी से कहते हैं यह भगवा रंग जो मुखे मंतरी भी आपके पहनते हैं जिसे आप महराज जी मानते हैं तो वो तो कहते हैं कि जंग लगा इंजन बदल देना चाहिए इस तरीके के बाते कर रही हैं देखिए डिमपल यादव जी पड़ी लिखी महिला हैं उनके पती पूरो मुखे मंतरी रह चुके हैं अखले से आदव जी और मैं इस पर के वो लेखी चीज कहूंगा कि अगर वो बिंदी भी लगाती होंगी तो मुझे लगता है उसका कलर भी भगवा अगर सिंदूर भी लगाती होंगी तो लाल और भगवा दोनों मैच करके लगाया जाता है भगवा हमारी सनातन संस्कृति का पोसक है कि सरिया और भगवा न की लाल रंग से हम किसी चीज को डिफाइन नहीं कर सकते हैं लेकिन अगर करने की बात आएगी तो भगवा जो है भगवा कलर हमारे भारत सनातन परंपरा का देस है हमारे वह साधू संतों चिनका हम संभान करते हैं लोग उसका संभान करते हैं दिम्पल यादो जी पता निकिस आवे मान की बात कर रहे है भगवा गुंडों का रंग बताए जा देखे अब वो जो गुंडा होगा वो गुंडों को समझेगा अब उनके परिवार में उनके खांदान में सारे तो गुंडे हैं उन्होंने अपने पूरे परिवार के हाथ मे उत्तरप्रदे सौंप दिया लगबग जितने भी पद थे इटावा सैफई महिनपूरी और एया कन्नोज आसपास के बिल्ट में सब उनके परिवार के थे माराजी का तो कोई परिवार नहीं है मुख्यमंत्री जी हमारे आज पांच बार सांसद रहे पांच साल लगातार पूल बेच करके गुजारा करती है इससे बड़ा नजीर और क्या होगा कोड़द्वार में फूल की दुकान है उनके उनके पती चाय बनाते हैं माराजी के सगे बहन होई है लोग आच्छेप लगाते हैं कि मानी मुख्यमंत्री जी अपने पिता जी के दासंसकार में नहीं करके अपने माबाप को छोड़ करके कड़े हिर्दय से समाज की सेवा करने के लिए एक संत खड़ा हुआ आप उस पर भी आच्छेप लगाने लेगे हद है नीचमान सिकता की मैं वहां रहता नहीं हूँ मेरा आवास है यहां मैं उनकी विचारधारा से जुड़ा हुआ हूँ मेरा तीन पीडियों पुराना संबन्द गुरु गुरचनात मंदिर से है अब देखा होगा कि वो जब यहां पर आते हैं तो कैसे रहते हैं मतलब वो मुख्य मंत्री है बहुत ठाट तो होगी उनकी बिल्कुल बहुत ठाट है इतनी ठाट है कि वो गुरु गुरचनात मंदिर जो लगबग 40 एकड़ में है मंदिर किसी की संपत्ती नहीं होती है जिस वेक्ती को ना जानकारी हो मेरे आपके इस चैनल के माध्यम से मेरी बातों को सुन रहा हो ठोक करके अपने दिमाग में बीठा ले और वही बहुत ठाट पांस साल में पांच कालिधास की है योगी आदितनात सुबह उठे और धुवा न अफूके शीषा में मुह देखें और दंगेश दिखाई देगा दंगेश वो अपने आपको कहते हैं और योगी आदितनात पर दो आरोप लगाते हैं पहला कि वो चीलम जीवी हैं और चीलम फुकते हैं और ये बात पूरा समसमाज पर लागू हो जाता है और दूसरा दंगेश देखें मतलब उनको अब मेरा चेहरा सीशा में भी मेरा चेहरा दिखाई देगा तो कैसे देखते हैं अब इसको देखिए अब इनकी खिले से आदो जी की इस बात परहसी आती है लगबग 26-27 साल हो गया और बहुत ही नजदीक रहने के उपरान तो मैं मतलब इस बात पर मुझे गुसा भी आ रहा है लेकिन मैं क्या कहूं आज तक हमने कभी महराज जी को या मंदिर के अंदर किसी भी सादू संत को चीलम फूगते हुए नहीं देखा तो ये एक मिथ्या रोप है और जो दंगेस नाम रखा गया है आप बताईए पान साल में उत्तर प्रदेश में आप बरिष्ट पत्रकार हैं आप चैनल से हैं पान साल में 17 से 22 की बीच में कितने दंगे हुए इसके पहले का समय इसके पहले की चीज उठा करके देख लीजिए तो आपको खुछ समझ में आ जाएगे कि क्या इस्थिती है दंगेस उनका नामकरण एकदम सही है और वो अगर फिर सत्ता में आएंगे तो फिर इसी तरह क कि कुकृत कराने का कारे करेंगे क्या कुकृत कराते थे कर मैं दंगों की बात करूं अभी वो कह रहें कि अब एक बार फिर मौका दीजिए और वो तो मौका की बात चोड़िए वो तो पूरी तरीके से अश्वस्त है कि योगी आदितनात और बीजेपी सरकार क्लीन अब योगी आदितनात ने भी अपने एक सभा में ये बोला कि 10 मार्च के बाद 11 मार्च को परिवारवाद के साथ ये अखलेश आदड़ का टिकेट लंड़न कट गया है ये बात सामने आ रही है ये बात कहां से उट कर आ रही है किसा मतलब योगी आदितनात जी पुए बढोशा है कि एक बार फिर से उनकी सरकार बन रही है बढोशा अगर एक तरफ देखा जाय तो अखलेश आद़ अद इस बार जो भी आकड़ा रहा हो लेकिन मुस्लिम वोट का भाजपा के प्रति परसंटेज बढ़ा है। कारण पुझे महराज जी के निर्तितु में जो भारती इंता पालिटी की पांस साल सरकार रही। उस सरकार ने यादव और मुसल्मान देखकर के विकास का कारे नहीं कराया। अब मैं योजना आपको बता हूँ प्रधानमंतरी आवास योजना जिसमें आवास बनाया जाते हैं। उसमें अगर पुझे महराज जी के सासनकाल में अगर आवास दिये गए तो उसमें आर्थी कादार पे देखके किया गया कि आपको लगता है मुसलिम और यादव वोटर इस बार अकलेश आदव का साथ ना दे कर योगिया इतनात का साथ दे रहे हैं। देखें मुसलिम और यादव जो राश्टरवादी ब्यक्ति है किसी भी विरादरी से बिलॉंग करता है। पाकिस्तान जिन्दाबाद का ना रहा है। बिरादरी की बात करें तो गुरु गोरचनात मंदिर के चारो तरफ मुसलिम लोकैलिटी है। रसूलपूर है, जाहिदाबाद है। वहां के किसी मुसल्मान को महराज जिस कोई परहसानी नहीं है। बाहर भ्रामक परचार करके, उल्टा सिधा बोल करके, केवल और केवल महराज जी की छवी को बिगाडने कोशिस की जाती है। मंदिर के अंदर लगबग 30% दुकाने मुसल्मानों की हैं, जो महराज जी की सनच्चन में बेहत सुरच्चित हैं। अभी मंदिर को जो सड़क जाती है, गोरखनात फ्लाइवर से नीचे उतर करके, उसका चोड़ी करन किया गया है। उसमें दुकाने तोड़ी गई, जूले लाल जी, सिंदी समाज के देवता माने जाते हैं, उनका मंदिर है, वो मंदिर तोड़ा गया, महराज जी ने अपना मंदिर, गोरखनात मंदिर मठ का जो की बाउंडरी है, उसको तोड़वा करके 20 फीट अंदर कर दिया, और क्या च महराज जी से हाजी के पुलवारा जो हैं, गोरखनात मंदिर के बगल में उनका मकान है, और बहुत वरिष्ट हैं, सीनियर हैं, बड़े महराज जी के साथ के हैं, और मंदिर आना, देखे, जो बाहर परचार है न, आप गोरखनात मंदिर घोमिये, आपको वस्तु इस्थित का पता चल जाएगा, कि बाहर जो लोग महराज जी के खिलाप आगो लवाते हैं, ऐसा नहीं है, राष्टवाजी बिशारधारा का हर व्यक्ति महराज जी के साथ है, और हमेशा रहेगा, अचा पाजी एक बात बताईए, किसान आंदोलन हुआ, आपकी कम्यूनिटी को लेक कि बीजेपी सरकार में सिख कम्यूनिटी को जो बहुत हमारे अगर देश की अगर स्वतंद्रता की बात करूं, कितने वीरगती प्राप्त हुए, और उसमें वीरगती प्राप्त होने वाले में से सबसे ज़ादा योगदान आपकी कम्यूनिटी से था, फिर भी ऐसे नाम मि मुख्यमंत्री बने, मुख्यमंत्री बनने के बाद लगातार उन्होंने लगभग सत्तर से असी साल के इतिहास में पहली बार ऐसा हुगा, कि मुख्यमंत्री का जो अधिकारी कावास है, पांच कालिदास, वहाँ पे गुरुबानी का पाठ हुगा, वहाँ पे दिवान सज प्राइमरी किसान था वो अपने खेत में काम कर रहा था और जो लोग वहां सिंधू और गाजी पुरभाड़क किसान जो किसान किसे कहते हैं जिसके पास दो एकड, चार एकड या दो मंडा या बीस विस्वा खेत होता है डेर सो एकड वाले को किसान नहीं कहते हैं या वो व्यापारी होता है तो जो वहाँ सिंदू बॉर्डर पे ग्लास में दूध और मलाई और काजू डाल के पी रहे थे देरनाट किसान देरनाट किसान देर वेपारी अच्छा एक बात बताईए क्या लगता है इस बार यहाँ पे एक चंद्रशेखर आजाद उर्फ रावन जैसे शब्द भी बोले जाते है नाम बताया जा रहा है कि ये नए उठकर आ रहे हैं टकर देंगे योगी आदितनात को निवा हैं और कुछ बहुत लोगों को लुभा रहे हैं भीड होती है जन सहलाब होता है और इस बार कुछ नया देखने को मिलेगा ये बाते उठकर आरे उनको भरोसा है उन्हें ने तो बहुत सारी चीजे बोल दी कि फाग उनके महिना में कमल नहीं खिलता है फूल नहीं खिलते है इस तरीके के लिए कि उनको उमीद है कैसे देखते हैं आपके गोरकपुर में आके चंटरशेखर जी के बारे बात ना करे तो सही नहीं रहेगा देखिए रामड का एक्चली नाम ही जब रामड है तो दहन होगा पहली चीज दूसरी चीज वो अपनी ट्यार पी बढ़ाने आए हैं महराज जी एक भारत का एक्सकिलूजी चेहरा है तो महराजी के खिलाब जो चुनाव लड़ेगा उसकी ट्यार पी अपने आप बढ़ेगी दो हजार चार हजार रोट पाएंगे जमाने जब तो जाए कहानी खतम हो जाएगी रामड इज नौट एशू फॉर गोरकपुर ना को इशू नहीं है तो समाजवादी कितना टक्कर दे रहे हैं देखें समाजवादी पार्टी में जो प्रत्यासी उठाये गया है दुर्भाग ऐसा है कि उनको बली का बकरा बना दिया गया है अब चुकि उनके हमारे बड़े बेक्तिकत संबंधर है उस परिवार से लेकिन जहां राजनिती की बात आएगी तो मैं महराजी का पच्छदर था हूं और रहूंगा वो उपेंदर शुकला जी स्वरगी यहां से भारती हिंता पार्टी के कद्दावर निताओं में सुमार रहे प्रत्यासी रहे दो-दो बार दुरभागे था कि वो चुनाओं नहीं जीत पाए तो मेरा मतलब अपना खुद का यह आकलन है कि परिवार था गलत हुआ सही हुआ वो एक अलग चीज है लेकिन थोड़ा इंतजार करना चाहिए जो करोना काल में हमारी सिस्टर थी वो एक्सपायर कर गई बहुत लापरवाही थी महराज जी के कुसल और बहतर प्रबंधन के बावजूद अस्थानी अस्तर पर लोगों ने अधिकारियों ने द्यान नहीं दिया जिसके वज़े से बहुत सारी अरोप विपक्षी लगाते हैं कि ऑक्सिजन की कमी थी जी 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 बदब तुर यह कहीं प्रबंधन की कमी थी अक्सिजन वगएरा सब कुछ हो कि प्रबंधन की कमी थो फिर यही स्टेट सरकार में आई न योगिया इतना तो फेल हो गया ना मैं फेल नहीं मानूंगा इसलिए नहीं मानूंगा कि माराजी बैठ करके उस समय माराजी का सोना जागना सब खतम हो गया था माराजी बैठ करके टीम 9 उस समय टीम 11 हुगा करती थी स्टार्टिंग में टीम 11 की बैठा करते थे बाद में उन्होंने फिर टीम को मजबूत किय और तीम नाइन में अब मुख्यमंत्री 24 करोड की जंता है अलग-अलग-धर्म अलग-अलग बिवस्था के लोग हैं मुख्यमंत्री वहां से बैट करके मुख्यमंत्री तो अपने अधिकारीओं के तुरू काम करेगा मुख्यमंत्री हर गाउं हर कसबे हर जिले में नहीं जुपी सरकार कोई दिखी भी नहीं पूरे करोना में करोना में आप लोग खुद गवाँ हैं कि महराज जी बैठे नहीं और अखिले स्यादों केवल बयानवाजी कर रहे थे उनके लोग बयानवाजी कर रहे थे हाईवे पे एक खड़े हो करके आप पूरी का पैकेट बांट देंगे तो उससे पूरे प्रदेश के लोग संतुष्ट नहीं हो जाएंगे प्रदेश की जनता जान रही कि कौन मुर्ख बना रहा है और कौन काम कर रहा है देखे रासन मुफ्त अगर दिया जा रहा है तो वो एक पॉलिसी है गवर्मेंट की और उस पॉलिसी के तहट वो दे रही है जिनको मिल रहा है वो संतुष्ट है हम लोग अभी लगवग लगातार कंपेनिंग कर रहे हैं और कंपेनिंग के दोरान यही नतीजे निकल के आए ह कि जो बस्पा का जो ओडवैंग था जो एकदम डाउन टू अर्थ फैमिलीज हैं जिनके पास खाने पीने के लिए नहीं है अगर उनको रासन मुहिया कराया जा रहा है तो यह बहुत अच्छा बहुत पुन्य का काम है तो एक आखरी सवाल पूछूँगी मैं लगबग मैं अपि जगा पूछा है यह क्या इस बार भी ऐसा है कि कि प्रत्याशियों को देखकर नहीं विधायकों को देखकर नहीं उनके काम के बिहाब पर नहीं सिर्फ और सिफ योगी आदितनात के चünküहरे पर और योगी आदितनात को वोटिंग हो रही है देखे जितने प्रत्यासी भाजपास खड़े हुए हैं आपने बहुत सही सवाल पूछा योगी आदितनात जी महराज एक ब्रैंड है इस बात से कतई इनकार नहीं किया जा सकता है और सात्विक विचारधारा के हैं उनके उपर पांच साल बिना दाक के मुख्यमंत्री रहने का सबसे बड़ा सिंबल है जो गुरु गोरा सिनात की कृपा है इसके पहले सांसत थे तब भी उनके उपर किसी प्रकार का कोई दाग नहीं रहा अपनी पूरे कारेकाल को उन्होंने बिना दाक के पूरा किया है मतलब विधायक कैसा भी काम करे जनता उनसे दुखी हूँ लेकिन बीजेपी योगी और मोदी के नाम से सिर्फ और सिर्फ सरकार चलाएगी विधायक गलत काम किये तो उन विधायकों का टिकट कटा जो विधायक उस लाइक नहीं थे उनको फिल्टर किया गया कई नए लोगों को मौका दिया गया है तो जनता और जो सिर्फ कमेटी है उसने एक सर्वे टीम बनाई थी उसके आधार पर टिकट लोगों के कटे नए महाराज जी के सूससन पर महाराज जी के कारें कि छंता पर हैं इस अभी यहां सुरक्षा की इप जनी तो आप को खुद पता चल जाएगा आप उसी सपॉर्ट पर आता हुं कि आप जहाँ है हम बगल मैं इसके रिंग और वहाराव दया टक महलाय आती है साड़े ग्यारा बारे बज़ तक ये लोकल ये लेक व्यू पूरा एरिया है यहाँ पर बारे बज़े रहा अब इससे बड़ा महिला सुरच्छा और क्या होगा कि साथ बज़े छे बज़े चेंस नेचिंग होती थी लड़कियां सुरच्छित नहीं थी उड़े जाती थी लड़कियां आज कहीं ऐसा कोई भय का माहौल नहीं है पिछले पांस साल में क्या अपील रहेगा आपके सिख कम्यूनिटी से देखिए जो उत्तर प्रदेश में सिख समाज है हमारा मैं उससे यही अपील करूंगा कि केवल देश और राष्ट को देख करके चुकि मैं यह समस्ता हूं समस्ता भी नहीं मानता हूं कि हमारी कम्यूनिटी ने बहुत त्य किया है उस त्याग को चंद लोगों के चकर में अपनी पगड़ी का मान रखना न भूले बस यही मेरा निविधन ऑपने समाज से कि पगड़ी का मान रखते हूए पुझ महराजी के पच्छ में पुझ महराजी के राष्टassociवादी विचारदारा के पच्छ में जंता के ब जाने वादापका.